नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत कर रही हूँ एक बार फिर से शिक्षा प्रवाह में। बेटा, आप लोगों ने जस्ट अभी अपना Pre board exam दिया है history का, जिसका सब्जेक्ट कोड है zero two seven. Class twelfth के लिए ये क्वेश्चन पेपर है और इसका सॉल्यूशन अब लोग, आप लोग सर्च कर रहे होंगे, जल्दी से जल्दी जानना चाहते होंगे क्वेश्चंस के राइट आंसर, तो आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हैं। लेकिन अगर आप शिक्षा प्रवाह पर पहली बार आए हैं, आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें इसी तरह की और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए, बाकी सब्जेक्ट की ऑफिशियल आंसर कीज़ देखने के लिए, आपके cbse sample paper, model test paper और बाकी cbse अपडेट्स के लिए। तो बेटा 80 नंबर का आप लोगों का ये आ, पेपर था, तीन घंटे का टाइम बेटा आप लोगों को दिया गया था। क्वेश्चन पेपर इस वक्त आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है। अब हम जल्दी से करेंगे इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व। और बेटा जिन लोगों ने शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब कर लिया है उनके लिए एक क्यूट सा thank you. तो सबसे पहला प्रश्न है, निम्नलिखित जानकारी के आधार पर पहचानिए कि ये शासक किस वंश से संबंधित थे। तो इन्होंने आपको दो जानकारियां दी हैं कि ये मध्य एशिया से आए थे, ब्राह्मण इन्हें मलेच्छ, बर्बर, अन्य देशीय मानते थे। सेकंड है, संस्कृत के अभिलेखों में इनके किसी राजा द्वारा सुदर्शन सरोवर के जीर्णोद्धार का वर्णन मिलता है। तो आप सभी को पता है कि सुदर्शन सरोवर का जो निर्माण था वो चंद्रगुप्त मौर्य ने किया था, ठीक है। अब बचा शक और सातवाहन। शक और सातवाहन तो आएगा नहीं, क्योंकि जब निर्माण ही मौर्य काल ने किया है तो सातवाहन वंश का तो आने का मतलब ही नहीं होता। अब बचा कुषाण और गुप्त। तो गुप्त जो था वो मौर्य पीरियड से काफी बाद में था, ठीक है। कुषाण जो था वो मौर्य पीरियड के बाद एक था शुंग काल और शुंग काल के बाद कुषाण काल आ गया था। तो कुषाण काल में ही किसी ने जीर्णोद्धार किया होगा सुदर्शन सरोवर का, ठीक है, क्योंकि गुप्त तो बहुत पीछे चला गया। इसी के साथ अब इसी जानकारी को इसी जानकारी को अगर हम क्रॉस टैली करें तो हाँ, ब्राह्मण इन्हें मलेच्छ बोलते थे और मलेच्छ किसको बोला जाता था? कुषाण जनजाति को मलेच्छ बोला जाता था ब्राह्मणों के द्वारा। तो इस हिसाब से फर्स्ट का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, यानी कि कुषाण। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा आपका, हरिषेण किस शासक का राजकवि था? तो अशोक, चंद्रगुप्त और चंद्रगुप्त मौर्य। तो इसके अंदर जो बिल्कुल कलाप्रिय शासक थे, संगीत प्रेमी जो थे, वो कौन थे? समुद्रगुप्त थे। तो बाकी के संभावना में हरिषेण राजकवि होते हैं समुद्रगुप्त के शासन में। क्वेश्चन नंबर तीन है, मिलान करें और सही विकल्प को चुनें। मिलान करना है बेटा मोहनजोदाड़ो, नागेश्वर, धोलावीरा और हड़प्पा। तो सबसे पहले इन्होंने दे रखा है सबसे पहले खोजा गया स्थल। तो सबसे पहले खोजा गया स्थल कौन सा था बेटा? हड़प्पा था। सबसे पहले हड़प्पा खोजा गया, इसी कारण हड़प्पा सभ्यता का नाम हड़प्पा पड़ा, ठीक है। सेकंड है सबसे प्रसिद्ध पुरा स्थल। तो सबसे अधिक पुरा स्थल कौन सा है बेटा? मोहनजोदड़ो, मूवी भी बन चुकी है, ठीक है। तीसरा है समुद्र तट के समीप जो था वो कौन सा था?
तो समुद्र तट तट के नज़दीक और हाल ही में छेद करने के लिए विशेष उपकरण जो मिले हैं। तो हाल ही में छेद करने के लिए विशेष उपकरण कहाँ से मिले हैं? धोलावीरा से। थर्ड, अब बच गया समुद्र तट के समीप। समुद्र तट के समीप कौन सी जगह बच गई? नागेश्वर। तो इस तरह से अगर हम मिलान करते हैं तो हम जाते हैं ऑप्शन ए पर, यानी कि का पर। ये है इसका करेक्ट आंसर। अब इसके बाद हम जाते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृच्छकटिकम नामक नाटक के रचयिता कौन थे? तो मृच्छ मृच्छकटिकम नाटक के रचयिता थे, ऑप्शन सी पर जाएंगे बेटा हम, Shudraka. Question number fifth, Periplus यूनानी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ है, यूनानी भाषा का शब्द है पेरिप्लस जिसका अर्थ है यात्रा, समुद्री यात्रा या फिर घूमना। तो अब समुद्री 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 तीनों जगह पर दे दिया, लेकिन यात्रा और घूमना हमको कहाँ पर दिया हुआ है? ऑप्शन डी में। तो फिफ्थ का है आंसर घा, समुद्री यात्रा और घूमना। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मगध के राजा अजातशत्रु और बुद्ध के बीच बातचीत का वर्णन किस ग्रंथ में मिलता है? तो ये जो तीनों ग्रंथ हैं वो बौद्ध धर्म के आ, तीनों ही बहुत ज़्यादा फेमस ग्रंथ है, सुत्त पिटक, अभिधम्म पिटक, विनय पिटक, जिसको त्रिपिटक भी बोला जाता है। तो इसमें से कौन सा एक ग्रंथ है जिसके अंदर मगध के जो राजा थे अजातशत्रु और बुद्ध की बातचीत दिखाई गई है? तो हम जाएंगे सबसे पहले खंड मतलब सुत्त पिटक का ऑप्शन पे। इसके अंदर इन दोनों की बातचीत दिखाई, और बातचीत क्या थी? वही सब बुद्ध उनको ज्ञान दे रहे थे कि आ, क्या नाम है, सुख और दुख जो है वो हर किसी के जीवन में आता है, किसी के जीवन में ज़्यादा आता है, किसी के में कम आता है, उसको कम या ज़्यादा नहीं किया जा सकता। यही सब ज्ञान की बातें अजातशत्रु को बताई गई थी महात्मा बुद्ध के द्वारा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, हम्पी को राष्ट्रीय महत्व के स्थल के रूप में कब मान्यता प्राप्त हुई? तो बहुत टेक्निकल सा आंसर है, इसको याद ही किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन पर जाएंगे, इसका आंसर होगा 1986, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, कृष्णदेव राय ने अपनी माँ के नाम पर विजयनगर के समीप किस उपनगर की स्थापना करी? तो हमें पता होना चाहिए कृष्णदेव राय की माता जी का नाम, उनकी माता जी का नाम था नगला देवी। नगला देवी उनकी माता जी का नाम था। तो अब हम करेक्ट आंसर पे पहुंच गए, इसका आंसर है ऑप्शन सी नगलपुरम। आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे, निम्न में से किस सूफी संत को गरीब नवाज कहा जाता है? तो गरीब नवाज कहा जाता है किसको? शेख मोइनुद्दीन चिश्ती को, option D. Question number ten पर आते हैं बेटा, निम्नलिखित दो वाक्य दिए हैं, एक अभिकथन ए है और दूसरा तर्क आर है, उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। तो सबसे पहला दिया गया है इसमें, हड़प्पा सभ्यता के लोगों का ओमान, बहरीन या मेसोपोटामिया से संपर्क सामुद्रिक मार्ग से था। तो ये बात तो बिल्कुल ही सही कही जा रही है।
कि हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे, जो अपना व्यापार करते थे, वो समुद्री मार्ग से करते थे, उनका बंदरगाह भी था लोथल में। सेकंड है, मेसोपोटामिया के लेखक मेलुहा को नाविकों का देश कहते हैं, ये बात भी बिल्कुल सही है। तो बेटा वाक्य तो दोनों ही सही हैं, दोनों बात वो सही कह रहे हैं, लेकिन ये दोनों एक दूसरे की व्याख्या सही से नहीं कर पा रहे हैं, तो इसलिए हम जाएंगे किस पर, ऑप्शन बी पर। दोनों वाक्य सही हैं लेकिन आर ए की सही से व्याख्या नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा आपका, भारत में भूमि पर राजकीय स्वामित्व को राज्य तथा उनके निवासी दोनों के लिए हानिकारक किसने बताया? तो बिल्कुल फ्रांसवा बर्नियर, ऑप्शन सी है बेटा इसका करेक्ट आंसर। इन्होंने बोला था कि भूमि पर जो स्वामित्व होता है, राजकीय स्वामित्व होता है ना, वो राज्य के लिए हितकर है और ना ही उसके निवासियों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बारह देख लेते हैं। अठारह सौ इक्यावन में गवर्नर जनरल डलहौजी ने यह कहा था कि ये गिलास फल एक दिन हमारे ही मुंह में आकर गिरेगा। गिलास फल से उनका क्या अभिप्राय था? तो डलहौजी ने किसको विलय कर लिया था, किसका, किसको अपने में मिला लिया था? तो वो जगह थी अवध, ठीक है। तो गिलास फल से उनका मतलब था अवध राज्य से। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है आपका, इस्तमरारी बंदोबस्त के लागू किए जाने के समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? तो हम जाएंगे ऑप्शन ए पर, थर्टीन का A Lord Cornwallis. Question number fourteen है बेटा, निम्नलिखित में से कौन सा आंदोलन गांधी जी से संबंधित नहीं है? तो असहयोग भी है उनसे संबंधित, स्वदेशी भी है, भारत छोड़ो भी है, बच गया कौन सा? ऑप्शन ए खिलाफत आंदोलन का संबंध गांधी जी से नहीं है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? तो मार्च उन्नीस सौ बयालीस में राजद्रोह के आरोप में गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया गया था, तो बिल्कुल भी गलत, बिल्कुल ही गलत है पहला वाला तो, क्योंकि अगस्त उन्नीस सौ बयालीस में शुरू हुआ था आंदोलन, तो मार्च में तो ऐसे नहीं उनको गिरफ्तार किया। सेकंड है, गांधी जी पर जांच की कार्रवाई की अध्यक्षता जस्टिन सी एस ब्रूमफील्ड ने की थी, ये करेक्ट है। उन्नीस सौ बाईस में असहयोग आंदोलन जो था, आ, तो उस पर जो अध्यक्षता थी वो थी सी एन ब्रूमफील्ड ने की थी, ठीक है। तो इसका कथन ए तो गलत है, लेकिन कथन दो सही है, तो हम जाएंगे ऑप्शन बी पर केवल सेकंड। सिक्सटीन है, सत्याग्रह के रूप में जानी गई अहिंसात्मक विरोध की अपनी विशिष्ट तकनीक का इस्तेमाल गांधी जी ने सर्वप्रथम कहाँ पे किया था? तो सबसे पहले उन्होंने अहिंसात्मक विरोध क्यों किया था, कहाँ पे किया था? तो वो दक्षिण अफ्रीका, ठीक है, साउथ अफ्रीका में वो जहाँ पर पढ़ाई कर रहे थे वहीं पर उन्होंने सबसे पहले अहिंसात्मक विरोध किया था।
सेवनटीन क्वेश्चन है, एक हास्यपरक व्यंग की ब्रिटिश पत्रिका पंच में प्रकाशित एक कार्टून में किसे एक भव्य बुजुर्ग के रूप में दर्शाया गया है और उसका जो हाथ है वो सिपाही के सर पर है। तो इसका आंसर है सीधा सा लॉर्ड कैनिंग, ऑप्शन बी। प्रश्न अठारह, संविधान निर्माण के दौरान दौरान संविधान सभा के कुल कितने सत्र हुए थे? तो ग्यारह सत्र हुए थे, हम जाएंगे ऑप्शन डी पर। नाइनटीन क्वेश्चन है, संविधान सभा के किस सदस्य ने पृथक निर्वाचिका का पक्ष लिया था? तो इसका आंसर होगा नाइनटीन का option B, B Pokar Bahadur. Question number twenty है बेटा, त्रिपिटक शब्द का क्या अर्थ है? तीन संघ, तीन स्तंभ, तीन टोकरियां या तीन कटोरियां। तो इसका आंसर होगा option C, three baskets. Twenty one question में आपसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो पांचवी रिपोर्ट एक ऐसी रिपोर्ट थी जो एक प्रवर समिति के द्वारा तैयार की गई थी। तो बिल्कुल सही है, ये एक प्रवर समिति के द्वारा तैयार की गई थी और इसके अंदर जो विचार था वो ब्रिटिश संसद में यही था कि उनका जो शासन है इंडिया पर वो किस तरह से हो रहा है, वही सब चर्चा का विषय था। तो जो इसका सेकंड कथन कथन इन्होंने दिया है कि यह रिपोर्ट भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन के स्वरूप पर ब्रिटिश संसद में गंभीर वाद विवाद पर आधारित थी। तो ये दोनों कथन ही बिल्कुल सही हैं। तो हम जाएंगे ऑप्शन सी पर, दोनों कथन सही हैं। तो बेटा ये था आपका एमसीक्यू बेस्ड सॉल्यूशन आपके history के पेपर का। अगर आपको पूरा का पूरा सॉल्यूशन चाहिए, लॉन्ग आंसर्स भी अगर आपको चाहिए, जैसा कि खंड का से है आपके तीन नंबर वाले प्रश्न और आठ नंबर वाले प्रश्न, तो उसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। छः बजे आप लोग देख सकेंगे ऑफिशियल answerkey जो डिपार्टमेंट की तरफ से दी जाएगी, और वो छः बजे इसलिए आती है क्योंकि बेटा सेकंड शिफ्ट के एग्ज़ाम के बाद वो की आती है, तो उसके अंदर आप अपने इस पेपर का पूरा सॉल्यूशन देख पाएंगे। तो बेटा अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, और चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे। और ऑफिशियल answerkey देखने के लिए आप वापस आएंगे ShikshaPravah पर शाम को छः बजे।